हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत। मैं आपके अपने चैनल Aim Education Safar पर आशा करता हूं सभी लोग ठीक होंगे। दोस्तों, इस समय यूपी ट्रिपल एस सी का रिजल्ट आ चुका है और यूपी ट्रिपल एस सी के द्वारा जो पैट का रिजल्ट आ चुका है उसके द्वारा असंख्य भर्तियों में आने की पूर्ण संभावना है। अर्थात जो 2023 का जो साल है, अगर आप चाहें तो ये आपके लिए एक नौकरी का वर्ष हो सकता है। मैंने कहा हो सकता है, इसके लिए हो सकता है के लिए आपको सिर्फ एक काम करना है, हार्ड वर्क। यदि आपको सिलेक्शन ले लिया है, लेना चाहते हैं और पेट, पैट में अच्छे नंबर गेन किए आपने, तो आप अभी से कॉपी और पेंसिल लेकर के बैठ जाएं और निरंतर आप यूपी ट्रिपल एस सी की जो भी भर्तियां हैं जो आपके दिमाग में आपने सेट कर रखी है, जैसे किसी को कनिष्ठ सहायक बनना है, किसी को वीडियो बनना है, किसी को अन्य डिपार्टमेंट में जाना है, तो उसी के लिए वो अभी से तैयारी करना शुरू कर दे। ये मेरा आपसे अनुरोध है, क्योंकि यदि आप, आप अभी से तैयारी करेंगे, आप सोचेंगे नोटिफिकेशन आ जाएगा उसके बाद ही हम कुछ, कुछ करेंगे, ऐसा नहीं है। और आप अभी से तैयारी करने के लिए तैयार हो जाएं, क्योंकि रिजल्ट आउट हो चुका है। आप अपना ध्यान पूर्ण तरीके से अपने परिवार को, माँ-बाप को देखते हुए अपना जो लक्ष्य आपने तय किया है उसकी तरफ पूर्णतः समर्पित हो जाएं। तो दोस्तों, मैं आज आपको इस चैनल के माध्यम से, Aim Education Safar के माध्यम से, जो चैनल है आपका, इस पे मैं जीएस के ऑल सब्जेक्ट जैसे हिस्ट्री, geography, पॉलिटी, इकोनॉमिक्स के साथ साथ करंट अफेयर भी पढ़ाता हूं। आज मैं आपको geography का एक महत्वपूर्ण टॉपिक पढ़ाने जा रहा हूं। इस टॉपिक में, ये टॉपिक तो केवल एक है, लेकिन ये एक ऐसा टॉपिक है, आप geography का कोई भी पोर्शन पढ़ के देखते हैं, कोई भी चैप्टर पढ़ते हैं, तो उसकी झलक, मतलब इस चैप्टर की झलक आपको उस टॉपिक में जरूर देखने के लिए मिलेगी। अतः ये एक महत्वपूर्ण टॉपिक है जिसका नाम है सूर्य ताप और सूर्य ताप को प्रभावित करने वाले कारक। पिछले वीडियो में, इससे पूर्व की वीडियो में मैं insulation के बारे में बता चुका हूं कि सूर्य है, सूर्य से ताप कैसे आता है, किस तरीके से रिएक्शन करता है, पृथ्वी पर कितना आता है, इसके बारे में आपको बहुत ही बारीकी से स्पष्ट तरीके से बता चुका हूं। इसमें आपको केवल ये बताऊंगा कि सूर्य ताप को कौन-कौन से कारक हैं जो प्रभावित करते हैं।
क्योंकि आप कोई भी एग्जाम देते हैं तो यहां से क्वेश्चन बनने की पूरी संभावना होती है। ये एक चैप्टर ऐसा है जो geography के अन्य चैप्टरों पर, जितने भी चैप्टर geography के हैं उन पर सब पर अपना इफेक्ट छोड़ता है। तो आइए हम मिलकर के अध्ययन करते हैं, लेकिन आपसे गुजारिश है कि आप नए हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कर दीजिए, कर, कर दीजिए, लाइक करिए, कमेंट्स करिए। Thank you. देखिए चलते हैं, महत्वपूर्ण है क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि जो हमारी पृथ्वी है, ये क्या है मित्र? अपनी पृथ्वी, ये हमारी पृथ्वी है, अर्थ है। ये क्या है मित्र? अर्थ है। आपने अक्सर पढ़ा होगा, सुना होगा, देखा होगा कि पृथ्वी हमारी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। कितनी झुकी हुई है? साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। और साढ़े तेईस डिग्री झुकी होने के कारण सारा खेला यहीं से होता है। जितने भी मैंने टॉपिक बताए, वर्षा, मौसम, दिन रात का बड़ा होना, छोटा होना, सारा जो सिस्टम होता है वो सिर्फ यहीं से होता होता है कि पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है। कितनी झुकी हुई है मित्र? साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है, झुकी हुई है। आप सोचते होंगे कि पृथ्वी का नॉर्थ पोल ये है, साउथ पोल ये है। ये नहीं है, ये नहीं है, क्योंकि मैं आपको मैंने आपको बताया पृथ्वी साढ़े तेईस अंश झुकी हुई है, तो पृथ्वी का जो नॉर्थ पोल होगा वो ये होगा और साउथ पोल ये होगा। ये नॉर्थ पोल होगा और ये साउथ पोल होगा। अब देखिएगा, ये उत्तरी ध्रुव है और ये दक्षिणी ध्रुव है। पृथ्वी साढ़े तेईस डिग्री झुकी हुई है और साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है। अगर आपसे पूछा जाता है कि आप ये बताइए पृथ्वी कितने अंश का कोण बनाती है, तो आज के बाद आप बता ले जाएंगे साढ़े छियासठ डिग्री का कोण बनाती है। अब आप देखेंगे कि जो विषुवत रेखा है, विषुवत रेखा इस तरीके से नहीं होगी, इस तरीके से, विषुवत रेखा इस तरीके से होगी, झुकी हुई। ये आपकी विषुवत रेखा है, इसे जीरो अक्षांश रेखा भी कहा जाता है, इक्वेटर भी कहा जाता है और भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। ये इसे जीरो अक्षांश रेखा कहते हैं। क्या कहते हैं मित्र? जीरो अक्षांश रेखा कहते हैं। और क्या कहते हैं बताइए? जीरो अक्षांश रेखा भी कहते हैं, भूमध्य रेखा भी कहते हैं, भूमध्य रेखा भूमध्य रेखा क्यों कहते हैं? क्योंकि ये भूमि को, हमारी जो पृथ्वी है वो क्या है? भूमि है, उसे दो भागों में बांटती है। मतलब भूमि को दो मध्य भाग, मध्य भाग से, भूमि को मध्य भाग से विभाजित करने वाली रेखा को क्या कहा जाता है? भूमध्य रेखा भी कहा जाता है। अब इसे विषुवत रेखा भी कहते हैं, ये भी पढ़ा है आपने, विषुवत रेखा। विषुवत रेखा क्यों कहते हैं आप जरा कमेंट्स करके बताइए अगर जानते हैं तो। विषुवत रेखा क्यों कहते हैं आप इसे कमेंट्स करके बता दीजिए कि विषुवत रेखा इसे इसलिए कहा जाता है। अंग्रेजों की भाषा में अगर बात करें, अगर अंग्रेजों की भाषा में देखा जाए तो इसे इक्वेटर भी कहा जाता है। क्या कहा जाता है मित्र? इक्वेटर भी कहा जाता है इसे। बोले तो अंग्रेजी में इक्वेटर लाइन कहा जाता है, अंग्रेजी भाषा में इसे इक्वेटर कहा जाता है। तो जो हमारी इक्वेटर है, अब आप समझ गए होंगे, विषुवत रेखा या जीरो अक्षांश रेखा या भूमध्य रेखा, बात एक ही है, तीनों का नाम एक, एक ही है, तीनों का नाम एक ही है। एक मूवी आई थी गरम मसाला, अक्षय कुमार वाली, उसमें हीरो एक ही था, एक ही अक्षय कुमार मतलब कॉमेडी हीरो था, उसमें जो हीरोइन थी वो अलग-अलग थी, लेकिन उनका जो हीरो था वो एक ही था। तो वही है, इसी तरीके से है कि जो लाइन है वो तो एक ही है, इसके नाम अलग-अलग है। क्या है? नाम अलग-अलग है। क्यों नाम अलग-अलग है वो मैंने आपको बता दिया। अब देखिएगा, इसके उत्तर में साढ़े तेईस डिग्री पर, साढ़े तेईस डिग्री पर, साढ़े डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री उत्तरी अक्षांश, उत्तरी अक्षांश। आप सोच रहे होंगे कि सर ये क्यों बता रहे हैं मित्र, इसका प्रयोग अभी होगा, आप परेशान ना हो, बस देखते जाइए, वीडियो को स्किप मत करिए। और थोड़े समझदार हो तो नए हैं तो प्लीज सेशन को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। ये आपकी कर्क रेखा है। कौन सी रेखा है? कर्क रेखा है। और आप अच्छी तरह जानते हैं, बखूबी जानते हैं, पढ़ा भी होगा और किताबों में देखा भी होगा कि कर्क रेखा भारत के मध्य से गुजरती है। किससे? भारत के मध्य से गुजरती है। इसलिए इस जो insulation है इसका इफेक्ट 100% हमारे भारत पर पड़ता होगा। आज आपको बहुत ही बारीकी से, बहुत अच्छी तरीके से हंसते हंसाते समझा दूंगा और आप एग्जाम में बहुत अच्छी तरह करके आएंगे। ये आपकी कौन सी लाइन है? कर्क रेखा है। ये ये कौन सी रेखा है? कर्क रेखा है। और इसके आप और उत्तर में जाते हैं, ये पूछा जाता है मित्र इस तरीके से, साढ़े छियासठ डिग्री, डिग्री पर, साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश, कौन सा मित्र? उत्तरी अक्षांश, याद रखिए साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी अक्षांश पर आपको आर्कट्रिक वृत्त देखने के लिए मिल जाएगा, वृत्त देखने के लिए मिल जाएगा आपको साढ़े छियासठ डिग्री पर आर्कट्रिक वृत्त देखने के लिए मिल जाएगा। अगर आपसे पूछा जाता है कि आर्कट्रिक वृत्त है वो कितने अक्षांश पर है, तो आप याद रखिए इसमें नॉर्थ लगाना मत भूलिए। साढ़े छियासठ डिग्री, क्योंकि साढ़े छियासठ यहां पर भी होता है, ध्यान रखना इस चीज का, जस्ट मैं बताऊंगा आपको इसी वीडियो में। साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी, उत्तरी को आप ध्यान ध्यान रखेंगे, आर्कट्रिक वृत्त है, कौन सा है? आर्कट्रिक वृत्त है। अगर पूछा जाता है, ये पेट और टेट जैसे सपट टेट और रीट जैसे एग्जाम में पूछ लिया जाता है, तो आप ये पूछा गया है, कई बार पूछा गया, इसलिए आपको बता रहा हूं मैं कि साढ़े छियासठ डिग्री जो उत्तरी अक्षांश है, याद रखेंगे उत्तरी मतलब जो सर वाला भाग होता है ना उसे उत्तरी कहा जाता है, जो पैरों वाला भाग होता है साउथ कहा जाता है, जो पैरों वाला सॉरी जो सर वाला भाग है नॉर्थ वाला उसे उत्तरी कहा जाता है। तो साढ़े छियासठ डिग्री का जो उत्तरी अक्षांश है उसे आर्कट्रिक वृत्त कहते हैं। क्या कहते हैं मित्र? आर्कट्रिक वृत्त कहा जाता है। आज के बाद आप भूलेंगे नहीं। उसके बाद देखिएगा आप इसी तरीके से साढ़े तेईस डिग्री, साढ़े तेईस डिग्री पर आएंगे तो ये आपको जो लाइन मिलेगी साढ़े तेईस डिग्री पर जो आएंगे साउथ में, कहां पर? साउथ में, दक्षिण में। मैंने वहां बताया जीरो, जीरो से हम उत्तर की दक्षिण की तरफ जाएंगे तो ये साउथ पड़ता है। तो साढ़े तेईस डिग्री दक्षिणी अक्षांश को जो रेखा है उसे मकर रेखा कहा जाता है। मकर रेखा क्या कहा जाता है? मकर रेखा कहा जाता है। आपको विश्वास नहीं होगा हो और आज बात हो भी जाएगा। जो हमारा सूर्य है, जो क्या है, सूर्य है, जिसके बारे में हम आज चर्चा करने वाले हैं, बताने वाले हैं, वो केवल इन दो अक्षांशों के बीच ही रहता है। सूर्य है अपना, वो केवल इन दो अक्षांशों के मध्य ही रहता है। कौन कौन से अक्षांशों के मध्य? कर्क और मकर रेखा के बीच रहता है। मतलब हमारा जो सूर्य है वो कर्क रेखा और मकर रेखा के ही मध्य चमकता है, ये इससे ऊपर नहीं जाता। आप सोचते हो कि कर्क रेखा से ऊपर छलांग मार जाता हो, ऐसा नहीं करता है। और आप ये भी सोचते होंगे कि जो सूर्य है मकर रेखा के दक्षिण में चल टहलता हुआ चला जाता हो, जैसे पार्क में टहलते हुए लोग चले जाते हैं, उस तरीके से चलता हुआ चला जाता हो, ऐसा कुछ भी नहीं है। सूर्य केवल कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में ही रहता है। उसकी किरणें इन्हीं दोनों अक्षांशों के मध्य लंबवत पड़ती हैं। जो सूर्य की किरणें हैं वो कर्क रेखा और मकर रेखा के बीच में ही अपनी किरणों को लंबवत, अरे यार लंबा शब्द कहां से आ गया? लंबवत का मतलब होता है सीधी, लंबवत का मतलब होता है सीधी। जैसे आप सीधे एकदम देख रहे हैं, जैसे मैं आपकी तरफ एकदम सीधा देख रहा हूं, देख लिया, इसी तरीके से इसे कहते हैं सूर्य की किरणें लंबवत। आप किसी को बड़े प्यार से बहुत अच्छी तरीके से देखते हैं ना, मैं ये नहीं कह रहा हूं किसी को देखते हैं, आपको कोई चीज अच्छी लगती है बड़ा गौर से देखते हैं, तो आपकी जो नजरें हैं वो लंबवत पड़ रही हैं उस पर। कैसी पड़ रही हैं? लंबवत पड़ रही हैं। तो ध्यान रखिए, सूर्य किरणें इन्हीं दोनों अक्षांशों के मध्य लंबवत पड़ती हैं। कैसी पड़ती हैं? लंबवत पड़ती हैं। ये आप ये सोचते हो कि अल्लाह ससुरा सूर्य है, जैसे आदमी कभी कंट्रोल नहीं रहता है, लेकिन और प्रकृति की जो चीजें हैं वो सारी कंट्रोल में है। आदमी जो मेंस होता है वो कभी भी कंट्रोल नहीं होता है, उसका बस चलता तो सूर्य की तरह से वो भी ऊपर टहलने के लिए चला जाता, लेकिन नहीं, सूर्य कभी नहीं जाता है। मनुष्य जा सकता है लेकिन सूर्य कभी नहीं जाता है। तो साढ़े तेईस डिग्री पर है, ये मकर रेखा है, सूर्य हमारा इन दोनों के मध्य चमकता है, लंबवत किरणें डालता है। और जो शेष स्थानों पर इधर जो ऊपर वाला भाग है, नॉर्थ वाला, ये वाला भाग, इस पर सूर्य किरणें तिरछी पड़ती हैं। कैसी पड़ती हैं? तिरछी पड़ती हैं। इसी तरीके से हम देखेंगे मित्र, अब हम आते हैं साउथ की तरफ। यहां पर ये, ये साढ़े छियासठ डिग्री है मित्र। कितना है? साढ़े छियासठ डिग्री साउथ। साउथ को जरूर ध्यान रखेंगे, दक्षिण को। इसे हम अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं। क्या कहते हैं? अंटार्कटिक वृत्त, अंटार्कटिक वृत्त।
अंटार्कटिक वृत्त कहते हैं इसे। क्या कहा जाता है? अंटार्कटिक वृत्त। अगर आपसे पूछा जाता है कि आप ये बताइए अंटार्कटिक वृत्त कितने अक्षांश पर होता है, तो आप बताएंगे कि अंटार्कटिक वृत्त होता है वो साढ़े छियासठ डिग्री उत्तरी नहीं दक्षिणी अक्षांश को अंटार्कटिक वृत्त कहा जाता है। क्योंकि आपको मालूम है यह अंटार्कटिका है, कहां पर है? अंटार्कटिका है। तो जल्दी कमेंट्स करके बता दीजिए कि विश्व में कितने कॉन्टिनेंटल हैं, कितने महाद्वीप हैं। आप केवल कितने हैं डिजिट में बता दीजिए, नाम मत बताइए, लेकिन मतलब मैसेज के माध्यम से, कमेंट्स के माध्यम से बता दीजिए कितने महाद्वीप हैं। और जो अंटार्कटिक वृत्त है वो क्षेत्रफल में कौन से नंबर पर है, इतना बता दीजिए बस। तो देखिएगा जो आर्कटिक वृत्त है वो साढ़े छियासठ डिग्री है। कितना है? साढ़े छियासठ डिग्री दक्षिणी अक्षांश के मध्य स्थित है। सूर्य की जो किरणें हैं केवल यहीं तक पड़ती हैं। कहां तक पड़ती हैं? यहां तक पड़ती हैं, आर्कटिक वृत्त तक ही पड़ती है। जो तिरछी पड़ती है, लंबवत नहीं तिरछी पड़ती है। तो मित्र इतनी बात आप समझ गए। अब देखिए मैं आपको बताऊंगा, सारी कहानी ये शुरू होती है। आप प्लीज इसका थोड़ा एक, एक स्क्रीनशॉट ले लीजिए ताकि मैं आज आपको इसके बारे में और ठीक तरीके से बता सकूं। देखिए इसमें से कुछ मुझे मिटाना पड़ेगा। अब देखिए कौन-कौन से कारक हैं जो प्रभावित करते हैं वो आपको बताता हूं। कौन-कौन से कारक हैं जो सूर्य ताप को प्रभावित करते हैं। सबसे पहले दिन की अवधि। क्या मित्र? दिन की अवधि। सबसे पहला पॉइंट क्या है? दिन की अवधि। सबसे, सबसे पहले पॉइंट में देखें तो कारक में सबसे पहला पॉइंट आप डाल सकते हैं दिन की अवधि। अवधि, दिन की अवधि। तो दिन की अवधि में देखिएगा, दिन की अवधि वो कह सकते हैं इसको, सूर्य और पृथ्वी की सापेक्षिक स्थिति को भी कह सकते हैं। ये बात एक ही है, सूर्य और पृथ्वी, ये और का निशान लगा देता हूं, चलो बता लिख ही देता हूं, और पृथ्वी के के बीच सापेक्षिक स्थिति स्थिति ये सूर्य के जो सूर्य ताप है उसको प्रभावित करते हैं। कैसे करते हैं तो जरा देखिए। सबसे पहले आप देखेंगे पृथ्वी बनाते हैं। सबसे पहले आप भी मेरी तरह पृथ्वी बनाइए इस तरीके से, इस तरीके से। ये हमारी पृथ्वी है। कर्क रेखा इसके भारत के सॉरी कर्क सॉरी विषुवत रेखा पृथ्वी को दो भाग में बांटती है। ये आपकी कर्क रेखा है और ये मकर रेखा है। इसके ऊपर ये आर्कटिक वृत्त है और ये अंटार्कटिक वृत्त है। इतना तो समझ गए आप। ये जीरो अक्षांश है, ये कर्क रेखा है और ये मकर रेखा है, ये आर्कटिक वृत्त है और ये अंटार्कटिक वृत्त है। इतना क्लियर हुआ। ये जीरो अक्षांश था, ये साढ़े तेईस पर था, नॉर्थ था, और साढ़े छियासठ डिग्री ये भी नॉर्थ था, ये साढ़े तेईस डिग्री साउथ था और साढ़े छियासठ डिग्री ये भी साउथ था। इतना मित्र आपको क्लियर हो चुका है। अब देखेंगे हमारा, हम देखेंगे सबसे पहले 21 मार्च और 23 सितंबर वाली स्थिति। दिन की अवधि में देखेंगे हम 21 मार्च और 23 सितंबर वाली स्थिति। किसको देखेंगे? 21 मार्च और 23 सितंबर वाली स्थिति। 21 मार्च और 23 सितंबर सितंबर वाली स्थिति है। 21 मार्च और 23 सितंबर वाली स्थिति को हम देखें तो देखिएगा, क्योंकि आप अच्छी तरह जानते हैं कि जो सूर्य है इस दिन, ये सूर्य है, देखो मित्र, हम लोगों को क्या गलत पढ़ा जाता है आज तो बताता हूं। अक्सर क्या कहा जाता है कि सूर्य उत्तरायण होता है, दक्षिणायन होता है, कहा जाता है कि नहीं कहा जाता है? टीचर बहुत अच्छी तरह से बताते हैं कि सूर्य उत्तरायण हो गया, सूर्य दक्षिणायन हो गया। क्या आप इस बात से सहमत हैं? सूर्य न तो उत्तरायण होता है न दक्षिणायन होता है, केवल हमारी पृथ्वी होती है। लेकिन लॉजिक होते हैं कोई पढ़ाने के लिए, वो आपको पढ़ाते हैं, लेकिन गलत है, ये गलत है, लेकिन इसे गलत को ही हम सही मानते हैं और पढ़ाने का तरीका यही सही है। तो देखिए, 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की किरणें लंबवत, कैसी? लंबवत कर्क रेखा, सॉरी मकर विषुवत रेखा पर पड़ती है। ऐसी किरणें कहां पड़ती हैं? विषुवत रेखा पर पड़ती है। सूर्य की किरणें लंबवत कहां पर पड़ती हैं? भूमध्य रेखा पर पड़ती हैं। यह आपको क्लियर हुआ कि 21 मार्च को सूर्य की किरणें लंबवत भूमध्य रेखा पर पड़ती हैं। कहां पर पड़ती हैं? भूमध्य रेखा पर पड़ती हैं। इस दिन क्या होता है? इस दिन यह होता है मित्र कि दोनों गोलार्ध में, गोलार्ध जानते हैं आप किसे कहते हैं? गोलार्ध मतलब गोला का आधा। चलो बताता हूं मैं, देखिए ये हमारी पृथ्वी है, ये क्या है? पृथ्वी। और पृथ्वी को विषुवत रेखा दो भागों में बांट देती है। ये गलत पढ़ा दिया मैंने, क्योंकि पृथ्वी की इस तरीके से बांटती है, इस तरीके से नहीं बांटती है। लेकिन समझ लीजिए कोई बात नहीं है कि पृथ्वी को ये दो भागों में बांटती है। इसका जो ऊपरी वाला भाग है ये गोला, गोला कितना है? आधा है। कितना है? आधा है। इसे गोलार्ध कहेंगे। क्या कहेंगे? गोलार्ध कहेंगे। ठीक है, इसी तरीके से ये वाला जो आधा है इसे भी गोलार्ध कहेंगे। तो इतना आपको क्लियर हुआ कि मतलब पृथ्वी का ऐसा भाग जो आधा है, चाहे उत्तरी हो या दक्षिणी हो, उसे गोलार्ध कहा जाता है। क्या कहा जाता है? गोलार्ध कहा जाता है। तो ऐसी स्थिति में जो सूर्य है हमारा, सन है अपना, 21 मार्च और 23 सितंबर को इसकी किरणें लंबवत कहां पड़ती हैं? विषुवतवत रेखा पर पड़ती हैं। कहां पड़ती है मित्र? विषुवत रेखा पर पड़ती हैं। तो आप लिख सकते हैं इसमें 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य की किरणें किरणें विषुवत रेखा पर, कहां पर? विषुवत रेखा पर लंबवत, एक मिनट, लंबवत पड़ती है। अब इसका इफेक्ट क्या होता है वो तो मैं बताता हूं। मैं आपको क्यों पढ़ा रहा हूं कि लंबवत पड़ती है, इसका क्या कारण है वो आपको बताता हूं। देखिए मित्र, ऐसी कंडीशन में क्या होता है, ऐसी कंडीशन में क्या होता है, जो हमारा सूर्य की किरण है यहां तो लंबवत पड़ रही है, लेकिन इन दोनों वृत्तों पर यहां तक और यहां तक, आप समझ गए होंगे, इन दोनों वृत्तों पर, कौन से वृत्तों पर, आर्कटिक वृत्त पर और अंटार्कटिक वृत्त पर, आर्कटिक वृत्त पर और अंटार्कटिक वृत्त पर सूर्य की किरणें तिरछी पड़ती हैं। कैसी पड़ती हैं? तिरछी पड़ती हैं। ए, मतलब 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य का जो प्रकाश है केवल केवल आर्कटिक वृत्त और अंटार्कटिक वृत्त पर ही जा पाता है। इन यहां पर डार्क रहता है, यहां पर क्या रहता है? अंधकार रहता है। क्या रहता है मित्र? अंधकार रहता है। शेष दोनों जगह पर अंधकार टाइप का रहता है। सूर्य किरणें केवल केवल इसी क्षेत्र में पड़ती हैं, यहां तो लंबवत पड़ती हैं और शेष स्थान पर कैसी पड़ रही है? तिरछी। ब्लैक वाले मैं जो पेन से दिखा रहा हूं वो तिरछी रेखा है, तिरछी किरणें हैं ये वाली। कैसी मित्र? तिरछी है। मतलब मेरा यह है कि यह प्रकाश केवल आर्कटिक वृत्त और अंटार्कटिक वृत्त पर ही जा पाता है, तक ही पड़ पाता है। यह आपको क्लियर हो गया। जो ब्लैक से दिखाया है मैंने वो क्या है? वो सूर्य की तिरछी किरणें हैं, जो आप अनुमान लगा सकते हैं। अगर उत्तरी ध्रुव में जाएंगे, जैसे हमारा भारत स्थित है, मोस्टली भारत में हम मोस्टली उत्तरी गोलार्ध की बात करेंगे, क्योंकि उत्तरी गोलार्ध में हमारा भारत स्थित है। भारत में भी ऐसे समय में जो सूर्य की किरणें हैं वो तिरछी पड़ती हैं। कैसी पड़ती हैं? तिरछी पड़ती हैं। यद्यप देखा जाए तो भारत से, भारत के दक्षिण में जो विषुवत रेखा है वो मात्र 816 किलोमीटर ही दूर है। जैसे आपने देखा होगा कि ये हमारा भारत है, ये वाला यहां इसका अंतिम पॉइंट है। भारत का दक्षिण बिंदु को क्या कहते हैं? इंदिरा, इंदिरा पॉइंट बोलते हैं। यहां से यहां तक की दूरी है 816 किलोमीटर है। कितनी है? 816 किलोमीटर दूर रह जाती है। लेकिन सूर्य की किरणें कितनी है, कैसी है? सूर्य की किरणें हमारे भारत में तिरछी पड़ती हैं इस दिन।
पहला पॉइंट ये निकल के आ गया। दूसरा पॉइंट आप देखेंगे मित्र कि इस दिन दोनों गोलार्धों में, इस दिन मतलब किस दिन, 21 मार्च और 23 सितंबर को दोनों गोलार्ध में दिन रात की अवधि, रात और दिन की अवधि बोल दीजिए या दिन और रात की अवधि बोल दीजिए, समान रहती है। मतलब जितने घंटे का दिन हुआ उतने घंटे की रात होगी। चाहे आप इस समय क्या होता है कि दोनों गोलार्ध में दिन और रात की अवधि कैसी रहती है, समान रहती है। तो आप लिख सकते हैं इसमें, इसमें आप लिख सकते हैं कि इस दिन 21 मार्च और 23 सितंबर को दोनों गोलार्धों में, गोलार्धों में दिन रात की अवधि, अवधि समान रहती है। कैसी रहती है मित्र? समान रहती है। और मौसम दोनों गोलार्ध में समान रहता है। और मौसम कैसा होता है? दोनों गोलार्धों में समान रहता है। आप सोच रहे हो कि 21 मार्च को जब सूर्य यहां पर आ जाएगा, आप भारत में रह रहे हैं कर्क रेखा पर, यहां पर मौसम की अवधि भी समान रहेगी और मकर रेखा पर भी मौसम की अवधि समान रहेगी। दोनों गोलार्धों में मौसम है वो समान रहेगा। कैसा मौसम रहता है? बसंत का मौसम रहता है। तो ऐसी स्थिति में लिख सकते हैं कि बसंत का मौसम होता है, बसंत का मौसम होता है। पत्ते जो होते हैं, वृक्ष होते हैं, वो अपनी पत्तियों को इस मौसम में गिरा देते हैं और नई पत्तियों की आने की शुरुआत हो जाती है बसंत के मौसम में। यही होता है ना। आप लिख लीजिए इसमें, मौसम समान रहता है, दिन रात बराबर होते हैं। किस दिन होते हैं वो आपको बता दिया, 21 मार्च को 23 सितंबर को यह स्थिति बनती है। अब देखिएगा, इतना आपको क्लियर हुआ मित्र, इतना आप समझ चुके होंगे, मेरा अनुमान है इतना आप समझ चुके होंगे। अब हम चलेंगे मित्र अपने भारत की ओर।
अभी हमारा सूर्य था कहां पर था? 21 मार्च को कहां पर था? 21 मार्च को कहां पर था? भूमध्य रेखा पर था। कहां पर था? भूमध्य रेखा पर था। अब हम चलेंगे उत्तर की ओर, सबसे पहले उत्तर की ओर चलेंगे। तो आप यह बताइए, जिस तरीके से 21 मार्च और 23 सितंबर को सूर्य किरणें लंबवत पड़ती हैं, उसी तरीके से कर्क रेखा पर किस दिन सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती हैं, ये आप बताइए कमेंट्स करके। तब तक मैं और बताता हूं, तब तक तुम्हें एक नई डेट बताता हूं। तो देखिएगा, अब हम चलेंगे उत्तरी गोलार्ध की तरफ। तो 21 जून, कितना मित्र? 21 जून। अब हम चलेंगे 21 जून की तरफ। 21 जून की तरफ चलेंगे तो ये मित्र थोड़ा सा मिटाना पड़ेगा, तभी तो हम 21 जून की तरफ जाएंगे। हमारा जो सूर्य है वो उत्तरी गोलार्ध की ओर चलना शुरू हो जाएगा 21 मार्च के बाद। 21 मार्च के बाद सूर्य है हमारा उत्तरी गोलार्ध की ओर बढ़ना शुरू हो जाएगा। कब से? 21 मार्च के बाद। 21 मार्च के बाद, मार्च के बाद वो उत्तर, उत्तरी गोलार्ध की तरफ इस तरीके से बढ़ेगा और 3 महीने में आपका कहां पर आ जाएगा? मार्च, अप्रैल, मई और जून। मार्च, अप्रैल, मई, जून, 3 महीने पर कहां पर पहुंच जाएगा? आपका कर्क रेखा पर पहुंच जाएगा। कब पहुंच जाएगा? 3 महीने में। 3 महीने में सूर्य आपका कर्क रेखा पर पहुंच जाएगा। और किस डेट को पहुंचेगा तो आप बता सकते हैं 21 जून को। कब पहुंचेगा? 21 जून को। देखो फिर वही बताते हैं, समझिएगा, समझने की कोशिश करिए, प्रयास करिए। अब हमारा सूर्य ये चमकेगा, ये, ये चमकेगा, ये अपना सूर्य है। अब देखिएगा 21 जून को 3 महीने का सफर करते करते हुए सूर्य हमारा कर्क रेखा पर पहुंच जाता है। और ऐसी स्थिति में कंडीशन क्या होती है कि सूर्य की किरणें कर्क रेखा पर लंबवत पड़ने लगती हैं। कर्क रेखा पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ने लगती हैं। कैसे पड़ने लगती है मित्र? लंबवत पड़ने लगती हैं।
इसका परिणाम क्या होता है? इसका परिणाम क्या होता है मित्र? ऐसी स्थिति में उत्तरी गोलार्ध में दिन बड़े होने लगते हैं। कैसे होने लगते हैं? दिन बड़े होने लगते हैं, रातें छोटे होने लगती हैं। ऐसी स्थिति में क्या होता है कि जब सूर्य उत्तरायण होता है, कर्क रेखा की तरफ जाता है, हमारे, हमारा भारत कहां पर है? भारत की तरफ जाता है। अपना भारत कर्क रेखा पर है, यहां पर इस तरीके से। तो भारत में इस समय क्या कंडीशन आती है? गर्मी पड़ने लगती है, दिन की अवधि बहुत लंबी हो जाती है, रात उतनी ही छोटी हो जाती है। क्या होता है? रात उतनी ही छोटी होने लगती है। इसके बाद मौसम की कंडीशन में देखें तो भीषण गर्मी पड़ने लगती है। क्या होता है? भीषण ऐसी कंडीशन में गर्मी पड़ने लगती है। सर्दी बहुत रातों में बहुत कम पड़ती है, गर्मी बहुत तेज पड़ने लगती है, क्योंकि सूर्य किरणें ऐसी कंडीशन में कहां पर होती हैं? कर्क रेखा पर होती हैं, और कर्क रेखा हमारे भारत के मध्य से होकर के गुजरती है। तो दोनों स्थितियां उत्पन्न हो जाती हैं। एक तो दिन की अवधि लंबी लंबी पड़ने लगती है और रात छोटे होने लगती है, भीषण गर्मी पड़ने लगती है, और भीषण गर्मी पड़ने के कारण हवाएं गर्म होकर के उठने लगती हैं। क्या होता है? हवाएं गर्म होकर के, हल्की होकर के ऊपर उठने लगती हैं। जब वो नीचे आती हैं तो तेजी के साथ आती हैं, तो अपने साथ धूल जैसे कणों को साथ लेकर के आती हैं। इसे हम कहते हैं कि आंधी आ गई है। पश्चिम बंगाल में क्या कहते हैं? काल बैसाखी आ गई है। उत्तर भारत में क्या कहते हैं कि आंधी आ गई है। तो क्या क्या इफेक्ट है मित्र इसका, आप नोट कर लीजिए, मैं आपको नोट कराता हूं। सबसे पहले कंडीशन क्या होती है सूर्यताप की, कि उत्तरी गोलार्ध में, उत्तरी गोलार्ध में, गोलार्ध समझ गए होंगे अब तो, उत्तरी गोलार्ध में दिन की अवधि अवधि बड़ी होने लगती है और रातें छोटी होने लगती है, रातें छोटी होने लगती है। क्या होता है? दिन की अवधि बड़ी होने लगती है और रातें छोटी होने लगती है। इसके बाद क्या देखिएगा, उत्तरी गोलार्ध में भीषण गर्मी पड़ने लगती है। उत्तरी गोलार्ध में भीषण गर्मी, गर्मी पड़ने लगती है। उत्तरी गोलार्ध में भीषण गर्मी पड़ने लगती है। इसके बाद एक लॉजिक की तरफ और मित्र ध्यान दीजिए। ऐसी कंडीशन में क्या होता है, जब कर्क रेखा पर सूर्य किरण पड़ती है, ध्यान दीजिए, उत्तरी गोलार्ध में सूर्य की किरणें तिरछी यहां तक पड़ती है, इसलिए सूर्य किरणें कहां तक पड़ती हैं? उत्तरी गोलार्ध तक पड़ती है, नॉर्थ पोल तक, उत्तरी ध्रुव तक पड़ती है। यद्यपि उत्तरी ध्रुव पर ये तिरछी पड़ती हैं, कैसी पड़ती हैं? तिरछी पड़ती हैं। इसीलिए आपने सुना होगा कि उत्तरी ध्रुव पर जब सूर्य उत्तरायण होता है तो छह महीने का दिन होता है। क्या होता है? छह महीने का दिन होता है। यहां पर सूर्य की किरणें तिरछी चमकती रहती हैं, रात नहीं होती है। मतलब यह क्षेत्र हमेशा प्रकाशमान रहता है। यह क्षेत्र कैसा रहता है मित्र? प्रकाशमान रहता है। मतलब छह महीने का दिन होता है। क्या होता है? छह महीने का दिन होता है। जब सूर्य उत्तरायण होता है तो उत्तरी ध्रुव पर दिन कैसा होता है? छह महीने का होता है। कैसा होता है? छह महीने का होता है, क्योंकि यहां पर सूर्य की किरणें लंबवत पड़ती, सॉरी तिरछी पड़ती हैं। इस उत्तरी ध्रुव पर कैसी पड़ती हैं? तिरछी पड़ती हैं। और पृथ्वी राउंड घूम तो जरूर जाती है, पृथ्वी घूम तो जरूर जाती है, लेकिन यहां पर जो क्षेत्र है उत्तरी ध्रुव है, उत्तरी ध्रुव है, वहां पर सूर्य की किरणें पड़ती ही रहती हैं। आप सोचते हो वहां पर रात होती होगी, वहां नहीं होती है, वहां पर एक साथ रात होती है। यहां पर सूर्य किरणें तिरछी पड़ती हैं। अगर हम बात करें दक्षिणी ध्रुव की, जिसे हम साउथ पोल बोलते हैं, तो सूर्य का प्रकाश मित्र, सूर्य का प्रकाश केवल केवल अंटार्कटिक वृत्त तक आ पाता है। कहां पर आ पाता है? अंटार्कटिक वृत्त तक आता है। कहां तक आता है मित्र? अंटार्कटिक वृत्त तक ही आता है। सूर्य का जो प्रकाश है वो केवल अंटार्कटिक वृत्त तक आता है। और ये क्षेत्र जो आप देख रहे हैं, ये वाला, ये डार्क हो जाता है। क्या हो जाता है? डार्क हो जाता है। मतलब यहां प्रकाश होगा तो यहां अंधकार होगा, यहां पर छह महीने का दिन होगा तो यहां पर छह महीने की रात होगी।
क्या होगी? छह महीने की रात होगी। क्योंकि सूर्य का जो सूर्य की किरणें हैं, जो तिरछी किरणें हैं, वो केवल अंटार्कटिक वृत्त तक ही पड़ेंगी, उत्तरी ध्रुव पर नहीं जाएंगी। यहां से लेकर के साढ़े छियासठ से जो शेष भाग बचा है जीरो नब्बे डिग्री तक का जो एरिया रहेगा, जो साढ़े छियासठ डिग्री से लेकर के साढ़े छियासठ डिग्री से लेकर के नब्बे डिग्री के जो बीच वाला क्षेत्र रहेगा, ये डार्क रहेगा। क्या रहेगा? डार्क रहेगा। या छह महीने की रात हो जाएगी। क्या होगी? ये मैं साउथ पोल की बात कर रहा हूं मित्र, साउथ पोल की। यहां पर क्या होगा? अंधकार हो जाएगा। अगर हम उत्तरी ध्रुव की बात करें तो उत्तरी ध्रुव पर मित्र क्या होगा? नॉर्थ पोल पर या छह महीने का, छह महीने तक प्रकाश रहेगा। क्या रहेगा? प्रकाश रहेगा। कब तक रहेगा? छह माह तक। तो इसी कारण आप पढ़ते हैं कि जब सूर्य उत्तरी गोलार्ध में होता है तो छह महीने का दिन होता है। छह महीने का दिन कहां पर होता है? नॉर्थ पोल पर। कहां पर? नॉर्थ पोल पर, उत्तरी ध्रुव पर। और दक्षिणी ध्रुव में ऐसी, ध्रुव में ऐसी कंडीशन क्या होती है कि दक्षिणी ध्रुव जो होता है, साउथ पोल होता है, उस पर अंधकार हो जाता है और वहां छह महीने के लिए रात हो जाती है। क्या हो जाती है? रात हो जाती है। ये मित्र आपको इतना क्लियर हो गया होगा। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए, मैंने जो बताया है उससे आप नोट कर लीजिए, क्योंकि यहां लिखना लिख नहीं पाऊंगा मैं। अगर आपसे मित्र क्वेश्चन पूछा जाता है, अगर तुमसे कोई क्वेश्चन पूछता है कि सबसे बड़ा दिन कब पड़ता है, अगर आपसे पूछा जाता है, मेरी बात पर गौर करिएगा, अगर आपसे पूछा जाता है कि सबसे बड़ा दिन कब होता है, तो आप तुरंत उत्तर बताने लगते हैं 21 जून को। आपका उत्तर यही होता है ना। तो ऐसी कंडीशन में क्या है, जिसने, जिस विद्वान ने आपसे प्रश्न पूछा उन्होंने भी अधूरा प्रश्न पूछा, और जिस विद्वान ने, जैसे आप विद्वान हैं, आपने उत्तर दिया, आपने भी अधूरा उत्तर दिया। क्वेश्चन ये था कि आप ये बताइए कि उत्तरी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कौन सा कब होता है, तो आप बता सकते हैं 21 जून को। अगर आपसे ये पूछा जाता है कि दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन कब होता है, तो आप आगे बताएंगे कब पड़ता है, 23 दिसंबर को। कब पड़ता है? 23 दिसंबर को। इस चीज का ध्यान रखिए, क्वेश्चन कैसे पूछ रहा है, पूछ, पूछा जा रहा है उस पर आप ध्यान रखें। उत्तरी गोलार्ध पूछा रहा है या दक्षिणी गोलार्ध पूछा जा रहा है। अगर आपसे पूछा जाता है कि दिन रात की अवधि किस दिन होती है, तो आप दोनों डेट याद रखिए, 21 मार्च और 23 सितंबर को। आप इन दोनों को डेटों को याद रखेंगे। ऐसी कंडीशन में क्या होता है कि जब सूर्य उत्तरायण होता है तो 21 जून को सबसे बड़ा दिन होता है। कब होता है मित्र? 21 जून को सबसे बड़ा दिन। 21 जून को सबसे बड़ा दिन, बड़ा दिन उत्तरी गोलार्ध में। कहां पर मित्र? उत्तरी गोलार्ध में, नॉर्थ, उत्तरी गोलार्ध में। और भारत से बिलोंग करते हैं तो आप बता सकते हैं कि 21 जून को। कब? 21 जून को। अब ऑस्ट्रेलिया वाला थोड़ा नहीं बताएगा कि सबसे बड़ा दिन कब हो रहा है, वो अपने अनुसार बताएगा भाई, वो अपने अनुसार बताएगा। जब सूर्य दक्षिणायन होगा तब। आप इसका स्क्रीनशॉट ले लीजिए। देखिएगा, अब हम चलते हैं 22 दिसंबर की तरफ। कब चलेंगे? आशा करता हूं आपने स्क्रीनशॉट ले लिया होगा। अब हम चलते हैं 22 दिसंबर की तरफ। कब चलते हैं? 22 दिसंबर की तरफ। दोस्तों मेरा अगर आपको सेशन अच्छा लगता है तो प्लीज गुजारिश है मेरी, विनम्र निवेदन है मेरा आपसे, आप मेरे चैनल को सबसे पहले सब्सक्राइब करिए, क्योंकि आपको विश्वास दिलाना चाहता हूं मैं कि इस चैनल पर मैं जीएस के ऑल सब्जेक्ट जैसे हिस्ट्री हुआ, geography, polity, economics, general science जैसे विषयों को बहुत ही बारीकी से, सटीक और परीक्षा को ध्यान में रखते हुए उसी तरीके से पढ़ाता हूं। तो देखिए, अब मैं आपको बताऊंगा 23 दिसंबर वाली घटना। कौन सी घटना? 23 दिसंबर वाली है। अरे वही दिसंबर, वही 23 दिसंबर जिसमें दक्षिणी गोलार्ध में सबसे बड़ा दिन होता है। जैसे 21 जून को हमारे यहाँ होता है उत्तरी गोलार्ध में, तो दक्षिणी ध्रुव पर अगर देखा जाए, दक्षिणी गोलार्ध में देखा जाए तो 23 दिसंबर को सबसे बड़ा दिन होता है। कब होता है? 23 दिसंबर को सबसे बड़ा दिन होता है। आपने देखा होगा जो क्रिसमस डे वाला दिन होता है, दिसंबर के महीने में पड़ता है, ऑस्ट्रेलिया के लोग जो वो मनाते हैं तो वो उस समय वहां पर भीषण गर्मी पड़ रही होती है। क्या पड़ रही होती है? भीषण गर्मी पड़ रही होती है। जब अमेरिका के लोगों की तरफ देखेंगे, यूएसए की तरफ के लोगों को, तो वहां के और यूरोप के लोगों की तरफ देखेंगे तो वो लोग सर्दी मनाते हैं। कब मनाते हैं? ठिठुरती हुई सर्दी मनाते हैं, जबकि ऑस्ट्रेलिया वाले लोग गर्मी मनाते हैं। उसका कारण यही है। तो 23 दिसंबर वाली कंडीशन देखते हैं। तो सबसे पहले आप फिर एक पृथ्वी का आकार बनाइए। ये हमारी पृथ्वी है, विषुवत रेखा इसके इस तरीके से जाती है, ये कर्क रेखा हुई और मकर रेखा हुई, ये आर्कटिक वृत्त हुआ। चलो दूसरे से दिखा देते हैं। ये आर्कटिक वृत्त हुआ, ये अंटार्कटिक वृत्त हुआ। ये कितनी कितनी डिग्री पर अब वो आप अच्छी तरह से जानते हैं। अब चलते हैं सूर्य की तरफ। 23 दिसंबर को मित्र क्या होता है कि सूर्य की किरणें मकर रेखा पर, कहां पर? मकर रेखा पर। ये सूर्य है अपना। सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं, जो आपके साढ़े तेईस डिग्री है, साढ़े तेईस डिग्री साउथ है। सूर्य की किरणें मकर रेखा पर कैसी पड़ती है मित्र? लंबवत पड़ती है। आप लिख सकते हैं सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ती हैं। कैसी पड़ती हैं? लंबवत पड़ती हैं। तो ऐसी कंडीशन में आप ये बताइएगा, जब सूर्य की किरणें मकर रेखा पर लंबवत पड़ रही हैं तो हमारा प्यारा भारत, सुंदर भारत, हमारा देश यहां पर है। भारत में कंडीशन क्या हो रही होगी? भारत में कंडीशन क्या हो रही होगी? तो आप बता सकते हैं कि इस समय भारत में जो कंडीशन होगी वो ऋतु परिवर्तन के अनुसार ठंडा मौसम होगा। कैसा होगा? शीतकालीन सर्दी पड़ रही होगी। क्या पड़ रही होगी? शीतकालीन सर्दी पड़ रही होगी। तो आप लिख सकते हैं कि इस गोलार्ध में, मतलब दक्षिणी गोलार्ध में कंडीशन क्या होगी? दक्षिणी गोलार्ध में भीषण गर्मी, क्या होगी? भीषण गर्मी होगी, दिन बड़े होंगे और रात छोटी होगी। क्या होगा? भीषण गर्मी पड़ रही होगी दक्षिणी गोलार्ध में, दक्षिणी गोलार्ध में भीषण गर्मी पड़ रही होगी। ऐसी कंडीशन में यहां पर दिन बड़े होंगे, रात छोटी होगी। और अगर हम दक्षिणी गोलार्ध में जाएंगे ऐसी कंडीशन में तो दिन की अवधि बहुत छोटी होगी और रात बड़ी होगी। यहां पर भीषण गर्मी पड़ रही होगी दक्षिणी गोलार्ध में, लेकिन उत्तरी गोलार्ध में देखेंगे सर्द मौसम होगा, गर्म सर्दी पड़ रही होगी, ठंड का मौसम होगा। उसके बाद देखिएगा मित्र, उसके बाद हम देखेंगे सूर्य की जो किरणें हैं वो उत्तरी गोलार्ध में, वो उत्तर सॉरी दक्षिणी गोलार्ध गोलार्ध में इसके उत्तरी ध्रुव तक जाएंगी। कहां तक जाएंगी? टोटल ध्रुव तक जाएंगी, 90 डिग्री उत्तरी अक्षांश तक जाएंगी। ये साउथ पोल है, कौन सा है? साउथ पोल है। साउथ पोल तक जाएंगी, एसपी तक जाएंगी। तो 90 डिग्री है, कितना है? 90 डिग्री तक जाएंगी। ये क्लियर हुआ मित्र? तो ये जो क्षेत्र है, ये जो क्षेत्र है ये प्रकाशमय हो जाएगा। कैसा हो जाएगा? प्रकाशमय हो जाएगा। यहां पर 6 महीने का दिन होगा। क्या होगा? 6 महीने का दिन होगा। कितने महीने का दिन होगा मित्र? 6 महीने का दिन होगा। और ऐसी कंडीशन में देखेंगे तो उत्तरी ध्रुव पर क्या होगा? यहां पर यहां अंधेरा हो जाएगा, तो 6 माह की रात हो जाएगी। क्या हो जाएगी? 6 माह की रात हो जाएगी। क्यों? आप जानते हैं सूर्य की किरणें केवल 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 यहां तक जा पाएंगी, आर्कटिक वृत्त तक जा पाएंगी। कहां तक जा पाएंगे? आर्कटिक वृत्त तक जाएंगी। सूर्य की किरणें आर्कटिक वृत्त तक जा पाएंगे, क्योंकि सूर्य की किरणें इस समय मकर रेखा पर लंबवत पड़ रही हैं। कहां पड़ रही हैं? मकर रेखा पर लंबवत पड़ रही है, इस क्षेत्र में पड़ रही है, और सब जगह तिरछी पड़ रही है। और सब जगह कैसी पड़ रही है? तिरछी पड़ रही है। ठीक, तो भारत में इस समय क्या होगा? भीषण गर्मी होगी, भीषण सर्दी होगी, और दक्षिणी गोलार्ध में क्या होगा? भीषण गर्मी होगी। तभी तो जो ऑस्ट्रेलिया वाले लोग हैं ऐसी कंडीशन में भीषण गर्मी में ही क्रिसमस डे मनाते हैं। तो इतना मित्र आपको क्लियर हुआ। और इसके जो फैक्ट हैं जो मैंने बताया है अपनी जुबान से, उसे आप नोट करते करते जाएं। ठीक है मित्र, तो आज के लिए मित्र इतना ही। मेरा सेशन अगर आपको अच्छा लगा हो तो प्लीज़ आपसे फिर गुजारिश है मेरी कि आप इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए। सब्सक्राइब करते समय बेल आइकन को ज़रूर क्लिक कर लें और पर सेलेक्ट कर लें ताकि जो भी वीडियो बनाऊं उसका नोटिफिकेशन आप तक पहुंच सके। तो नेक्स्ट वीडियो में आपके साथ फिर मुलाकात होगी। आज के लिए इतना ही। जय हिंद, जय भारत।